हेलो गाइस तो गाइस यहाँ पे एक इवेंट चल रहा था ठीक है उस इवेंट का second part आ चुका है तो गाइस आज की इस वले वीडियो पे मैं तुम लोग को इसी के बारे में बताने वाला हूँ मतलब वो जो इवेंट उसका जो second part आया है उसके बारे में तुम लोग को आज इसाई बैनर है ठीक है यह तो यहाँ पे दिखा रहा है बट इस तरफ एकदम आ जाना है last में तो देख सेकतो है दोनों का बैनर सेम है यहाँ पे थोड़ा सा जो है कुछ glitch की वागेर की वाज़े से जो है ऐसा दिखा रहा है तो भाई यहाँ पे जो लास्ट वाला बैनर है तो भाई यहाँ पे यह second part है अब guys यहाँ पे करना क्या है बहुत simple सा है, मैं तुम लोगों बता देता हूँ यहाँ पे देखो rewards बगरा जो है same है यहाँ पे जो था ठीक है यहाँ पे जो है, यह सब जो rewards है यह सब लेने के लिए जो यहाँ पे यह जो token है यह तुम लोग को लेना है उसका तरीका जो है यहाँ पे अलग हो चुका है यह जो second part है इसमें तो भाई देखो यहाँ पे एक तो है यहाँ पे research supply token और दूसरा है यहाँ पे research chip ठीक है यह दो चीज जो है यहाँ पे तुम लोग को मिलेगा यह जो second part है यहाँ से अब यहाँ पे जो research supply token है इससे तो तुम लोग यहाँ पे reward बगेडा ले सकते हो ठीक है और यहाँ पे जो दूसरा और एक चीज है वो है research chip ठीक है तो इससे क्या होगा तो देख सकते हो यहाँ नीचे एक research करने का जो है एक button है तो इस पे click करना है और यह पूरा server का है ठीक है तो यहाँ पे पूरा server का जो है यहाँ पे देख सकतो percentage भी दिया हुआ है 10% में 50 जो है research supply token मिलेगा ठीक है तो यहाँ पे यह पूरे server का है ठीक है ऐसा नहीं कि भाई तुम्हें यह करना है पूरे server का जैसे जैसे यह percentage यहाँ पे आगे बढ़ता रहेगा वैसे वैसे तुम को research supply token तुम लोगो जो है यहाँ से मिलता रहेगा ठीक है और यह जो है यह जो research cheap है इससे तुम लोगो करना है यहाँ पे research ठीक है उसके बाद ही यह percentage आगे बढ़ेगा और यह पूरे server का होगा ठीक है तो यहाँ पे देख सकते हो 10% में 50 जो है research supply token मिलेगा उसके बाद 25% मे 100 मिलेगा 75% में जो है यहाँ पे 150 मिलेगा और यहाँ पर देख सकते हो 100% जैसी हो जाएगा तो यहाँ पे 150 मिलेगा है research supply token टो है पर रिसर्च अप्लाई टोकेन यहां पर मिलेगा और यहां पर देख सकते हो बहुत कुछ जो है मिसेन बगेडा भी यहां पर दिया हुआ है यहां पर देख सकते हो चैलेंज मिसेन है तो उसको यहां पर देख सकते हो उसमें भी जो है यहां पे मिल रहा है research supply token and guys यहां पे research chip ठीक है and guys यहां पे today's mission लिखा है तो यहां पे देख सकते हो बहुत सारा mission है इसको तुम लोग complete करोगे तो भाई यहां पे देख सकते हो यहां पे research supply token and guys research chip मिलेगा इस भी mission पे यहाँ पे जितना भी लिखा है उतना यहाँ पे जो है मिलेगा ठीक है तो गाईस ऐसे करके तुम लोगो जो है research supply token तुम लोगो जो है collect करना है ठीक है तो उसके बाद यहाँ से जो है तुम लोग बहुत सरा rewards ले सकते हो देख सकते हो permanent race है permanent UMP का skin है and guys उसी के साथ बहुत सरा और भी यहाँ पे rewards है जो तुम लोग यहाँ से ले सकते हो तो भाई यहाँ पे यह है जो है इस event का second part तो भाई यहाँ पे मैं तुम लोगो दिखाता हूँ यह जो है login का है यह मैं collect कर लेता हूँ तो guys यहाँ पे देख सकते हूँ मुझे यहाँ पे research supply token मिला है and guys उसके बाद यहाँ पे मुझे एक research chip भी मिला है ठीक है तो यहाँ पे मैं तुम लोगों को यहाँ थोड़ा research करके दिखाता हूँ तो guys यहाँ पे मैं तुम लोगों को research करके दिखाता हूँ तो यह पूरे server का है तो जैसे यहाँ पे जो है server में यहाँ परसेंटेज आगे वरता रहेगा वैसे यहाँ पे जितना भी यहाँ पे मतलब result supply token है वो यहाँ पे जो है मिलता रहेगा ठीक है तो यह भाई पूरा का पूरा event है बहुत simple है और यह event भाई यहाँ पे 15 October को जो है start हुआता कल start हुआता और यह जो है 14 November तक जो है यह चलने वाला है ठीक है तो गाईस यह था पूरा का पूरा जो है यह second part इस event का तो भाई इसको complete करो and यहाँ पे जो भी डिवार्ज है वो तुम लोग ले सकते हो तो गाईस यही था वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो भाई लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना तो गाईस मिलता और किसी वीडियो में तो तब तक के लिए बाई गाईस